हैलो, रड़ी रड़ी गाई सो कैसे हैं आप सावाई हो वच्छ होगे मैं भी अच्छी हूँ तो आज मैं बनाने वाली हूई हूँ फेस मास्क जो बाई पहले हम इसमें चार चमत चावल ले लिये हैं और इसमें हम करीब देड़ गिलास के करीब इसमें हम पानी एट करेंगे हमने डेड़ गिलास के करीब इसमें पानी डाल लिया है अब इसको मादे गंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे उसके बाद फिर हम इसको पकाएंगे तो अभी आदा गंटा हो गए है देखिए है चावल कुछ इस तरह से फूल गए है अब हम इनको रखेंगे गैस के उपर ताकि ये थोड़ा सा पक जाएं तो अब हम इसको गैस पर रख देंगे और अच्छे से पकाएंगे ये हमें तब तक पकाना है जब तक इसका पूरा पानी मंदब की खतम ना हो जाए कुछ इस तरह से उसके बाद देखे कुछ इस तरह से हो गया है अब हम इसके गैस को बंद कर देंगे अब हम इसको मिक्सिजार में डालके एकदम पेश्ट बनाएंगे पेस्ट बनाने के बाद में हम इसको एक च्छनी की मदद से जो है हलका जो मदब की जो मोटे लम्स होते हैं वो निकल जाएंगे ताकि इसलिए हम इनको अच्छे से चाननेंगे और उसके बाद ये देखिए एक अच्छी क्रीम की टेक्सर में आ गया है अब हम इसमें 3-4 चमच तक दूद आइड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद में फिर हम इसमें मिलाएंगे जैतून का तेल आप अगर जैतून का तेल नहीं है तो नार्य praw का भी वे हैट कर सकते हैं या नारियल का तो हम आइड ही कर रहे हैं आप बादाम का तेल भी यूज़ कर सकते हैं फिलाल मैंने इसमें जैतून का तेल और नारियल का तेल दो चम्मच जैतून का तेल और दो ही चम्मच नारियल का तेल आइड किया है और अच्य से हमने इसको मिला लिया है अब हम इसे क्या करेंगे एक कंडेर में जो है स्टोर करेंगे रूटिरे के रह लेंगे क्योंकि यह साथ दिन तक यूज्ज करनी होती recovery है ति पही हम इसका अच्छा डिशर्ड पाएंगे तो इससको daily routine में सामिल कर लेना है क्रिम को आप चाहें तो दिन में भी यूज़ कर सकते ही और चाहें तो night में भी लेकिन आपको इससे जब بھی लगाना है तो massage की तरह ही लगाना है जैसे massage की जाती उस तरह से 1-2 मिनट के लिए massage करनी है और massage करने के तब भी कोई नहीं क्योंकि इसमें जो है आइलम ने जो आड़ किया था उसका टेक्सर रह जाता है फेस के उपर तो आइली सा मेहता है थोड़ा थोड़ा और यह इतना ज्यादा एफेक्टिव हुआ है आप इसको जब साथ दिन यूज करेंगे ना तो आप खुद इसके अच शिर जड़ पाएंगे